लिमिटर आ गया था शाय से इसका अंदर जो असली आरेस वाला पॉंचर जो अपनी में है बीस फॉर में वो तो ही नहीं है गाइस विल्कम बैक टू प्रीद व्लॉग आज मेरे पास है कि बजाज की पलसर आरेस 200 बीस 6 फेस्टू जिसको काफी लोग बीस 7 भी बोल रहे हैं सबसे पहले फेस्टू की पहचान तो यही है गेर पोजिशन इंडिकेटर और आज इस बाइक को राइड करेंगे भाई आप लोगों की डिमांड आई थी मेरे पास की भाई बीस 6 फेस्टू का भाई प्रीद भाई राइड रिवी बनाओ अब इस शीशे कैसी साइड दिखाते होंगे कैसे जीब से विचितर से सीशे है पता नी भाई इनमें क्या साइड दिखते होगे वे तो लगवाने वाले ही अदबुत पर आनी जाने तो सबसे बहले भाई दे कितने हिल रहे हैं शीशे थोड़ी रोड भी ऐसी सी है मुझे लग रहा है इस बाइक के अंदर हवा बहुत जाद है बहुत कूदरी है यह देखना शीशे भी कितने बुरे तरीके से हिल रहा है और अगर आप लोग बोलोगे तो इस बाइक को मैं अपनी रहेश टूहंट्र अटिसा कंपैरिजन भी बना दूगा कि चलने चलाने में इसमें क्या फराक है क्या नहीं है यह अच्छी चलती है यह फिर बीएस सिक्स वाली एच्छी फोर वाली एच्छी चलती है इस बाइक के अंदर मैं जैसे एक चीज तो फील कर पा रहा हूँ जैसे पुरानी अपने पास बीएस सिक्स वाली आरेस थी ना उसमें और इसमें थोड़ी सी है उसके आगे स्मूध फील हो रही है हल्किसी फील हो रही है कोई बहुत लादानी उननीस बीस का वरा कितना बहुत छोड़ा सा नोटिसेबल डिफ्रेंस है भाई यह जड़ा पहले अपना फोन रख लूँ जिम में अगर भागने की बात कर जाए तो भाग तो यह भी ठीक ठाक रही है ऐसा ने की विल्कुल भाग ही नहीं रही है पुल अच्छा दिखा रही है जैसे थर्ड गेर पे पुल कर रहा हूँ तो पावर बैंट इसका भी मुझे अभी बताऊंगो आपको आगे उपर में रोट पे बताऊंगो कितने हजार आर्पेम पर मुझे सही पावर बैंट का मतलब एक फील हो रहा है कितने हजार पैसे लग रहे है कि हाँ भई आरेस वाला जो पंच वो इसके अंदर आ रहा है कि इसके अंदर जो अथली आरेस वाला पंच जो अपनी में है वह तो है ही नहीं यह क्लोश टू सेवन थाउदंट आर्पियम या फिर सेवन थाउदंट आर्पियम प्लस उससे उपर तब अच्छा पावर फील करवारी है चलो एक तो इसमें साड़े दसादार आर्पियम पे लिमीटर आने के बीमारी एकसिलरएशन की बात करीचा भैए एकसिलरएशन अच्छा है और इस भाग अच्छा रही हैशा बात में दो रहौँ जा एक जातार है पावर परफॉर में कमी लग रही है कहीं मतलब ऐसा नी लग रहाएख और भाग है बस यह है कि हा अगर कहीं BS4 से compare करूँगा तो definitely भाई ऐसा लेगा कि भाई और भागे बट BS6 phase 2 इतने सारे नोम्स के अंदर आने के बाद इतने सारे मतलब catalytic converter oxygen sensor इतनी सारी चीज़े इसके अंदर भरने के बाद अगर मैं बात करता हूँ ना तो बाइक अच्छा चल रही है बाइक मदे दे रही है बट हाँ मैं एक reality बता रहा हूँ भाई vibration भी फील हो रही है मुझे लगा था कि vibration सुधर कहीं होंगी बट ऐसा कोई खास नहीं है बाई vibration का मुझे अच्छा खासा पता चल रहा है vibration में मतलब मेरे को यह बाइक फील करवा रही है कि हाँ भाई इसमें वाइब्रेशन है और कितने आर्पेम पर करवा रही है छेदार आर्पेम के बाद बढ़िया वाइब्रेशन आ रही है इसके अंदर अच्छी खासी दिल्ली पुलेश सक्ट्यम चॉक इसमें कोई कुछ शिफ्टर नहीं आता कभी आप लोग यह समझो कि कुछ शिफ्टर आप क्लेशलेस कैसे कर रहे हो यह आपके भाई को आता है यह इन बिल्ट वाला कुछ शिफ्टर होता है यह घयर बोक्स बहुत अच्छा है बायका मतलब गयर वक इत्ना सवी फील हो रहा है मतलब की गयर शिफ्टिंग में आपको मदा है का एकदम已经 शिफ्टर लगने वाले हैं ब्रेकिंग ठीक है यार ब्रेकिंग मतलब ऐससे जितने कोई बहुत अच्छी नहीं है बहुत बेकार नहीं है ठीक है consider braking मोँ कोई कमी नहीं है बट ये है कि आपको एक सर्टेन RPM पर आने के बाद ये पावर देगी और जो इसकी अवाद है उसमें और मेरी वाली में बहुत फार्क है और एक तो यह 10,000 रार्पियम वाला है यह बड़ी दिक्कत है लिमिटर आ गया था शाय से इसका मुझे जहां तक ध्यान है अगर इस टेबिलिटी की बात करी जाए तो भाई चिपक के चल रही है अच्छा भाग रही है भागने में कोई कमी पेशी नहीं है कलेच इसके अंदर भाई देखो यह वाला है मतलब यह वाला इंदा सैंस आप यह लगा लो नौर्मल कलेच है स्लिपर विलिपर तो आता नहीं है इसके अंदर और यह शीशे भी ऐसे हैं कुछ दिखता नहीं है नमें पीछे क्या फायद है इन शीशों का कुछ नहीं दिख रहा है भाई कुछ भी जिसे कहते हैं यूजलेस मिरर्स थोड़ा सा राइट लेते हैं एक चीज़ है जैसे मैं साफय को चला रहा हूँ न किये थोड़ा भी भी दीजानी जैसे बंदी है जैसे बहुत भी ऐसा इंजन खुला है है प्रॉपर ऐसा फिल हो रही है मैं अपनी आरेस भगाता हूं उसका एक्शुलेटर कोलता हूं भाई चुंगाड़े मारती हूं बागती है गंदी हर गेर पर कितना जा रही है वो चीज मैं भी आगे चेक कर लूँ है किस गेर पर कितना जा रही है टायर्स इसके अंदर आज कि थोड़ा सफेंशन अकर चेक करा जाए तो टैलिस्कोपिक सफेंशन है भाई हाँ वही है तो बॉत तो थेखो आप को फ्रेंट फेंड पर जो है न गढड़े वद्ध पता चलते ही है यह थोड़ा मतलब है इसकी सपेंशन के साथ सपेंशन इसमें यूएजडी फोकस आज एंगे रहें तो मज़े आएंगे एंश की सपेंशन इससे अच्छी है हाँ गटे फील हो रहे हैं तो सपेंशन के ऊपर तो मुझे लगता भी बजाच को काम करना चाहिए यह उनके पास एविलेवल है सपेंशन इस्टॉक में पढ़े है बस आरे समें लगा नहीं रहा है पता नहीं किस बात की रहा देख रहे हैं बाकी इस वाइक की जो रियर ब्रेकिंग है रियर ब्रेकिंग भी ठीक है अब एक बार ही देखेंगे कि इस गेर में कितना स्पीड बनाती है थोड़ा सा चेक करते हैं यहां पे है ना गयर नमबर वान फॉर्टी एट शिक्स्टी फाइव फॉर्थ गेर यहां पे नहीं कर पाऊंगो फॉर्थ गेर करेंगे आगे फॉर्थ फिफ्ट गेर ते कि करूँगा इससे ज़्याद नहीं करूँगा फिफ्ट भी शायद मुश्किली होगा जो इसका असली पाऊवर बैंड श्टार्ट हो रहा है न वो आठ हदार रपेम के आसपास हो रहा है मैंने साथ हदार बोल दे सॉरी साथ नहीं आठ हदार रपेम बोलना ठीक होगा साथ से आपको हलका फील होना शुरू हो जागा कि यहां भागना स्टार्ट कर रही है पर अब फोर्थ गेर में देख लेना कितना जाएगी को खुआ या अगया था लिमिटर शैसे एकसोतीन एकसो चार गई ती रोड अच्छी नहीं है यहां पर तो मतलब वही जो भी घईती सो एकसोतीन एकसोतीन एकसोतार तो ऐसा कुछ बाइक वाइ सका पावर बैंड है और इ दिखाती इतनी मनाती है कैसे चलती है कैसे नहीं चलती है चलने चलने में भाइक करों ना वह देखो ओवर ठीक हैगी मतलब देखो बीएस फोर बीएस थी वाला तो मज़ा नहीं है पर बीएस इक्स फेस्टू के हिसाब से सही चल रहे हैं ऐसी कोई दिक्कत परिशानी लगी वह दिक्कत नहीं थी अच्छी भी अच्छा है बर टायर में मुझे ऐसा लगता है कि जितना पैसा प्राइज ठीक ही जा रहा है और रिंग बड़े सही लग रहे है और शीट कमफ़र्ट भी ठीक है सब्सपेंशन भी अच्छा काम कर रहा है बट सब्सक्राइब तो वह ज् तो मैं पर्सनली बोलूँगा अगर आपको लगता है कि हाँ भाई आपको आरेस ही पसंद है फैन बॉए हो ले लो थोड़ा देखकर रखना डेलीगेट है हर किसी कहाँ में जाद मत देना वरना भाई खर्चे खुर्चे आ जाते हैं इसमें मोटे से और थोड़ा आराम से चल